C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर पंद्रह, सबक तीन, दो दोस्त। किसी गाँव में दो दोस्त, दानिश और दिलावर रहा करते थे। दोनों में गहरी दोस्ती थी। एक दिन दोनों दानियाल की दुकान पर दाल खरीदने पहुँचे और कहा,
हमें दाल चाहिए।
दानियाल ने कहा,
क्यों नहीं, ज़रूर मिलेगी। लेकिन आज तुम्हें पैसे देने की ज़रूरत नहीं है।
दोनों ने हैरत से कहा।
क्यों जनाब?
दानियाल ने खुश होकर कहा,
आज मैं आप लोगों से एक नेक काम करवाना चाहता हूँ। वो क्या?
दोनों ने हैरत से पूछा।
हमारे पास थोड़ा अनाज है, उसे बस्ती के उन लोगों को देना है, और वो भी मुफ़्त, जो मेहनत मजदूरी तो करते हैं, लेकिन उनकी गुजर बसर बड़ी मुश्किल से होती है।
सफ़ा नंबर पंद्रह पे एक तस्वीर है। इस तस्वीर में एक दुकानदार अपनी दुकान में बैठा हुआ है और दो बच्चे उसकी दुकान के बाहर खड़े हैं।
सफ़ा नंबर सोलह।
दुकानदार ने समझाते हुए कहा,
और याद रखना, वहाँ पर ज़्यादा देर रुकना मत, कहीं ऐसा ना हो वहाँ पर होने वाले कठपुतली के खेल और डुगडुगी की आवाज़ में गुम हो जाओ और वक्त का ख्याल न रहे।
दोनों खुशी खुशी राज़ी हो गए।
हम अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी निभाएँगे। अगर हमें आने में देर हो जाए तो हमारा सामान वाहिद को दे देना। वो सामान वसीम की मदद से हम तक पहुँच जाएगा। हम सब एक दूसरे को खूब अच्छी तरह जानते हैं।
इस सफ़ा पर दो तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर में दो कठपुतलियाँ हैं और दूसरी तस्वीर में कुछ बच्चे हैं जो खेल रहे हैं।
सफ़ा नंबर सत्रह। असातिज़ा के लिए हिदायात। इस कहानी की मदद से हमें तलबा को चार हुरूफ दाल, डाल, ज़ाल और वाव सिखाने हैं।
बच्चों से सवाल करें कि इस कहानी के ऐसे अल्फाज बताएँ जो दाल से शुरू होते हैं। बच्चे दानिश, दिलावर और दानियाल वगैरह लफ्ज़ बताएँगे।
उस्ताद तख्ते स्याह पर दाल लिखकर बताएँ कि ये तीनों अल्फाज उर्दू के हर्फ दाल से शुरू होते हैं।
इसी तरह बकिया हुरूफ़ से शुरू होने वाले अल्फाज पूछकर सभी हुरूफ़ से बच्चों को मुतारिफ़ कराएँ।
फिर इन हुरूफ़ को जोड़कर बनाए जाने वाले आसान अल्फाज तख्ते स्याह पर लिखें। जैसे अदा, जुदा, खुदा, खुद, दिन, दान, दीन, दाब, बाद और दूब वगैरह।
यहाँ बच्चों को ये भी बताया जाए कि ये हुरूफ़ अपने बाद आने वाले किसी भी हुरूफ़ से मिलाकर नहीं लिखे जाते।
मश्क एक, इन हुरूफ़ को लिखवाइए। दाल खाली जगह, डाल खाली जगह, ज़ाल खाली जगह, वाव खाली जगह।
सफ़ा नंबर अट्ठारह। दो। लफ्ज़ों के हुरूफ़ अलग अलग लिखवाइए। दो बराबर खाली जगह। खुद बराबर खाली जगह। दीन बराबर खाली जगह। तीन। नीचे दी गई तस्वीरों का पहला हर्फ लिखवाइए। दांत खाली जगह। डमरू खाली जगह। खजाना खाली जगह। वकील खाली जगह।
सफ़ा नंबर उन्नीस। चार। मिसाल के मुताबिक हुरूफ़ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। मिसाल, वाव, अलिफ, खाली जगह, ये बराबर वादी। दाल, वाव, खाली जगह, ते बराबर खाली जगह। दाल, अलिफ, खाली जगह, ये बराबर खाली जगह। खाली जगह, बड़ी ये नून, अलिफ बराबर खाली जगह। अलिफ खाली जगह। अलिफ जीम बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह। अलिफ नून बराबर खाली जगह। पाँच। हुरूफ़ को मिलाकर लफ्ज़ बनवाइए। मिसाल, खे, वाव, बे बराबर खूब।
दाल, वाव, सीन, ते बराबर खाली जगह। अलिफ, नून, अलिफ, जीम बराबर खाली जगह। दाल, काफ, अलिफ, नून बराबर खाली जगह। अलिफ मद आ, बे, अलिफ, दाल, ई बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर बीस। छः। बच्चों से तीन हरफी बामानी अल्फाज बनवाइए। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। खाली जगह खाली जगह खाली जगह, बराबर खाली जगह। सात। इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। खूब, खाली जगह। अनाज, खाली जगह। जनाब, खाली जगह। देने, खाली जगह। ख़ास, खाली जगह। आज, खाली जगह। दो, खाली जगह।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.